नमस्कार, आज मैं एक छोटा सा व्लोग बना रहा हूँ, दीपावली कल है, सो आज के दिन मैं रतनपुर में जो सजावट हुई ये दीपावली के लिए, जहलर लगाए गई सब कुछ तो आज के दिन आपको मैं दिखाने का प्रयास करूँगा, और धंतेरस दो दिन है, तो घंतेरस में भी अगर शॉप लगी हुई तो मैं दिखाऊं कितनी शॉप लगी कियो रतनपुर में, और यहां पे एक बहुत उची प्रतिमाय भगवान श्रीराम की और हन्मान जी की, तो वो भी दिखाएंगे आपको, तो हमाई सा जुड़े रहेगा, मनी के साथ मै हमारे अब फूजा हो रही है आपको दिखाता हूं अब हम चल रहे हैं भगवान शी राम जी के दर्शन करने के लिए जो कि हमारे घड़ से अराउंड एक किलमेटर दूर है तो चली चलते हैं वहाँ पर आपको दर्शन कराते हैं भगवान शी राम जी के बहुती भवे दर्शन तो चली चलते हैं वहाँ जो हम आज दो करें हम पार यहां पर पर पताक के बजनें बहुत सारे तो यह रही भगवान शीराम जी की मूर्ति आंटी वहां खड़ी है तो देखे कितने छोटी है और भगवान शीराम जी की मूर्ति आप उससे में तरब अंदाजा रगा सकते हो कितनी बड़ी मूर्ति होती है और भगवान शीराम जी के बगल में सामने ही अनमान जी की मूर्त आप नेचरों जैए श्री राम बहुत ही अर्वत रहे प्रभू कि यहां पर भगवान श्री राम जी का दर्बार है श्री राम माथा सीता राता शी रश्मन और हनुमान जी जैओ प्रभू जय हो जैओ स्रीराम चलिए सामने चलते हैं वहाँ पर हनमान जी के आपको दर्शन भी कराते हैं और फिर अब यहाँ से हम लोग चलते हैं पूरे रतनपूर में एक तरह से ट्रैवल करेंगे और चेक करेंगे कि कैसी डेकुरेशन हुई है दीपा वाले के दिन और उसको एक रिकॉर्ड करेंगे और एक छोटा सा व्लॉग बनाएंगे जिससे कि आप लोग देख सकें कि कैसी डेकुरेशन हुई है यहाँ पर और मतलब एक तरह से मुवमेंट रहेगा एक कैप्चर करके हम रख पाएंगे उससे और आगी चलके फ्यूचर में देखना हो देख सकते हैं तो चलिए अब चलते हैं और आपको दर्शन कराते हैं पूरे रतनपुर में जो भी डेकुरेशन है यह उसके है जैए श्री राम गोरे भगवान श्री राम जी के दर्शन अब चलते हैं और पूरे रतनपुर का भ्रमण करते हैं और देखते हैं कैसा डेकुरेशन हुआ है पूरे रतनपुर में जैशी राम तो यह सजा है पूरा रतनपुर आगो देखें तो सामने आगे पूरे फ्लैट जितने में सारे सजा हुएं है इधर सजा हुआ है आज में जय अ जया हुए है यह सजा हुआ है तो यह मेरे छह से पूरा ऐसा व्यू आप सो ये है रतनबूर की पटाकों की बजा आप सभी को आज के दिन हैपी रिपावडी ये छोड़ा सा व्लॉग बनाया है जस्ट आ मेमोरी व्लॉग है और अभी दीब जलाने जाएंगे सामने ले घर में और इसमें भी तो उसको भी छोड़ा सा कैप्चर करूंगा और भी मतलब हम भी पूजा कर रही है तो उसके बाद ही हम लोग का दीब और शायद पूजा करते समय ही दीब के लिए होता है कि जब पूजा हो रही हो तभी दीब जलाए जाते है तो उस ताइम जलाएंगे टो अदिए्ट हुआ है एग! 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 इपाने? बाद खूजः कर लादिन िए सब्सेदक साइब अच्चूफीन इंग हो यह दिया है झाल